Hello friends, so we are going to start a new chapter, तो आपको ये स्क्रीन पर क्या दिखाई देड़ा है, एक खुबशूरत सहर का राग का हसीन नजारा, और ये फिगर देखके, ये फोटो देखके आप समझ गया होंगे, कि हम कौन सा चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चाप्टर इस एलेक्टरिस सिटी, एलेक्टरिसिटी हमान ले कितनी इंपॉर्टन है, ये मुझे बताने की जरुवत नहीं है, अगर एलेक्टरिसिटी ना हो, तो ये खुबसुरत दीखने वाला सहर, बिलकुल डार्क हो जाएगा, बिलकुल डार्क, हम इतने सारी चीजे यूज करते हैं अपनी लाइफ में, और उन सब में एलेक्टरिसिटी का यूज होता है, अगर हम एक टॉर्ट जलाते हैं तो उसमें एलेक्टरिसिटी है, रूम में बल्व जलता है तो उसमें एलेक्टरिसिटी है, हम कंप्यूटर यूज करते हैं तो उसमें एलेक्टरिसिटी है, हम मोबाईल यूज करते हैं उसमें electricity है, kitchen में आपके मम्मी mixer grinder यूज़ करती है, तो उसमें electricity है, आप television देखते हो, refrigerator है, washing machine है, हर चेका electricity है, but without electricity, it is impossible to imagine life, that's why we are going to study this chapter called electricity, electricity, इससे पहले कि हम electricity की बात करें, हमें थोड़ा charge के बारे में समझना पड़ेगा, तो ऐसा तो हमने पहले पढ़ा है, कि जो matter होता है, जो substances होते हैं, objects होते हैं, उनमें protons होते हैं, electrons होते हैं, और neutrons होते हैं, ठीक है, जो protons होते हैं, उन पे कैसा charge होता है, ये भी हमने देखा है कैसा चार्ज होता है उन पर प्रोटोंस पर पॉजिटिव चार्ज होता है एलेक्ट्रोंस पर कैसा चार्ज होता है निगेटिव चार्ज होता है और न्यूट्रोंस पर कोई भी चार्ज नहीं होता है वो न्यूटर होता है ठीक एक प्रोटोन पर कितना चार्ज होता है, 1 प्रोटोन, एक प्रोटोन पर चार्ज होता है, 1.6 into 10 to bar minus 19 कूलम, ठीक, कूलम जो है वो चार्ज की यूनिट होती है, एक एलेक्ट्रोन पर कितना चार्ज होता है, एक एलेक्ट्रोन पर चार्ज होता है, minus 1.6 into 10 to bar minus 19 कूलम, और जैस Neutrons की हमने बात कि उस पर तो कोई चार्ज होता ही नहीं फिर ये भी हमें पता है कि अगर दो पॉजिटिव चार्ज हो ठीक है पास पास दो पॉजिटिव चार्ज हो पास पास तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं रिपल अगर दो निगेटिव चार्ज हो पास पास तो ये दोनों भी क्या करते हैं एक दूसरे को रिपल करते हैं दूर धका देते हैं लेकिन एक निगेटिव चार्ज और एक पॉजिटिव चार्ज हो तो क्या होता है यह दुनों इक दूसरे को attract करते हैं, पास-पास घीचते हैं, ठीक है, तो जो like charges होते हैं, सेम टाइप के charge, positive-positive या negative-negative, तो वो क्या करते हैं, repel, unlike charges, sorry, like charges, like charges, repel, और unlike charges, attract, हम देखिंगे, conductors किसको बोलते हैं, और insulators किसको बोलते हैं, ठीक है, हमार पास यह कोई object है, कोई matter है, कोई substance है, उसमें बहुत सारे electrons होंगे, जो मैंने green dots से represent किये हैं, बहुत सारे protons भी होंगे, ठीक है, होने को तो बहुत सारे neutrons भी होंगे, बट neutrons की बात हम नहीं कर रहे हैं, अब सोचे क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उन पे तो कोई charge होता ही नहीं है, तो अभी इस chapter में हम थोड़ा charge के बादे हैं, बात करना चाह रहे हैं, इसलिए neutrons के बादे हैं बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ना talking about protons first, यह जो protons होते हैं, यह fixed होते हैं, क्या मतलब है fixed होने का, कहने का मतलब है, यह जो proton है वो यहीं रहेगा, अगर वो matter के अंदर यहाँ पे तो यहीं रहेगा, ऐसा नहीं हो सकता है कि यह यहाँ चला जाए, ऐसा नहीं हो सकता है कि वो यहाँ चला जाए, यह सब नहीं चलेगा, जो proton होता है, वो भी मिल गाए, protons are fixed, what about electrons, क्या, electrons भी fixed होते हैं, अब यहाँ पड़ कैच, दो टाइप की सबस्टांस होते हैं, conductor और insulator, तो conductors क्या है, देखें, अगर यह जो electron है, वो free है, move करने के लिए, free है move करने के मत्सटांस कहीं भी जा सकते हैं, अगर ऐसा है, तो यह substance यह, वो क्या कहलाईगा, conductor, लेकिन अगर यह electron फ्री नहीं है, हर जगा जाने के लिए, तो यह substance क्या कहलाईगा, insulator, तो मैं ऐसा लिख सकते हैं, कि conductor's क्या है, conductor's में, electrons अर इंसुलेटर कैसे चीज होती है और इंसुलेटर कैसे चीज होती है जैसे कर मैं आवक कुछ एक्जाम्पल दूँ तो चीज होती है अगर हम इनक्जाम्पल्स की बात करें तो प्लास्टिक वॉड यह सब जो चीज होते हैं इनमें जो एक्जाम्पल्स होती है वो फ्रे नहीं होते हैं तो उनको क्या बोलते हैं insulators in fact जो भी metals होते है metals वो conductors होते है metals are conductors metals किन को बोलते हैं आप समझते होंगे जिसे iron जो है वो एक metal है aluminum भी metal है copper भी एक metal है जितने ही metals होते है वो क्या होते है basically conductors होते है जैसे ये image आप देखें यह वायर है जो आपने घरो में देखा होगा उसको आपने कभी काटा वाटा भी होगा तो आपने देखा हो गा अंदर यह जो ना copper होता है उसके, copper copper wires, copper जो हो क्या है conductor, और उसके रऊण यह जो colorful plastic coating है, colorful plastic coating या plastic cover वो क्या होता है insulator, in fact यह प्लास्टिक कवर और इंसुलेटर . यह भी आपने देखा ओगा तो यह जो यहाँ पे दीख़ रहे आपको यह copper है यह तीन जो पिंस दीख रहे हैं और यह जो कवर आपको दिख रहे है प्लास्टिक है वो क्या है इंसुलेटर ओके तो अब हम देखेंगे एलेक्ट्रिक करेंट क्या होता है देखें वाटर करेंट अगर मैं बोलूँ आपको वाटर करेंट तो आप समझ जाएंगे उसका मतलब वाटर करेंट जिसे ये फोटो है इसमें आप देख सकते हैं पानी जो है वो नीचे की तरफ ऐसे फ्लो कर रहा है तो जब वाटर फ्लो करता है तो हम क्या बोलते हैं कि हमारे पास वाटर करेंट है तो वाटर फ्लो करता है तो हम बोलते हैं वाटर करेंट है वैसे इस chapter में हम charge की बात कर रहे हैं तो जैसे अगर हमादे पास बहुत सारा positive charge है और आप suppose करें ये इसब करें सब इसब इधर flow कर रहे हैं इधर की तरफ move कर रहे हैं एक ही direction में flow कर रहे हैं या move कर रहे हैं ठीक है इस flow को हम बोलेंगे Electric current तो वाटर के फ्लो को जैसे हम बोलते हैं वाटर करेंट वैसे चार्ज के फ्लो को हम बोलते हैं चार्ज करेंट या फिर एलेक्ट्रिक करेंट पॉजिटिव चार्ज अगर फ्लो कर रहा है तो भी हम बोलते हैं एलेक्ट्रिक करेंट है तो हम बहुत सकते हैं, electric current is flow of charge, that can be positive charge as well as negative charge, दूसरी बात, अगर positive charge flow करता है, जैसे कि इस direction में flow कर रहा है positive charge, तो हम बोलते हैं, electric current इस direction में, electric current इस direction में, right की तरफ, और current को हम symbol Ic note करते है, electric current right side में, लेकिन जब negative charge right की तरफ flow करता है, तो हम बोलते है, electric current जो है, वो left side में, left side में, तो this is a very important point, हम इसको लिख लेते हैं, if positive charge flows, the positive charge flows, direction of electric current is same as direction of flow of charge, ठीक है, और वैसे हί लिख लेंगे, if negative charge flows, direction of current is opposite to direction of flow, ठीक है, तो positive charge अगर right की तरफ है, flow कर रहा है, तो हम बोलेंगे current भी right की तरफ है, लेकिन negative charge अगर right की तरफ flow कर रहा है, तो हम बोलेंगे electric current जो है, वो left की तरफ है, चलो मैं आपसे एक छोड़ा तक question पूछता हूँ question यह है can electric current जिसको माई से denote करते है can electric current flow in insulator insulator जो हमने देखा है क्या होता है क्या उसमें electric current flow कर सकता है insulator examples wood or plastic क्या wood or plastic में current flow कर सकता है बताएं आप, सोचें क्या लगता है आपको just no the answer is no क्यूexist no क्योंकि उंस एक रेखा था कि insulator में जो protons होते है, वो fixed होते aí ओर और जो electrons होते है, वो भी कैसे होते है, fixed तो protons भी fixed हैं और electrons भी fixed है, यानि कि ना positive charge move कर सकता है यानि flow नहीं कर सकता और ना ही electron जो negative charge है, वो move कर सकता है मतलब flow नहीं कर सकता तो insulator के अंदर ना positive charge फ्लो कर सकता है ना negative charge तो कोई charge फ्लो नहीं कर सकता इसलिए हम बो सकते insulator के अंदर current flow नहीं हो सकता है I hope you understand conductor इक बात करते है क्या conductor के अंदर electric current flow कर सकता है बच्चो सोची आप सोची क्या लगता है The answer is yes ठीक है लेकिन what about electrons हम लेका था conductors वैसे substance होते है जिसके अंदर जो electrons है वो क्या कर सकते है move ये electrons flow करेंगे electrons flow करेंगे इस तरीके से conductors के अंदर जिसके आँ conductor के अंदर current होगा electric current flow कर सकता है तो this is very important point कि insulator के अंदर electric current flow नहीं कर सकता और conductor के अंदर flow कर सकता है due to flow of electrons अब हम देखेंगे electric current का formula क्या होता है तो जैसे आप देखें यहाँ positive charge flow कर रहा है यहाँ पे ऐसे एक में line बना देता हूँ तो आप देखें इस line से charge जो है वो cross कर रहा है positive charge cross कर कर के इधर आ रहा है इस line से ठीक है अगर मैं 2 second तक wait कर रहा हूँ तो कुछ और charge यहाँ से cross हो जाएगा ठीक है तो अगर मैं T time तक wait करता हूँ T time तक T time तक T कुछ भी हो सकता है 1 second, 2 second, 3 second, कुछ भी T time तक wait कर रहा हूँ तो यहाँ से कुछ charge cross हो गया है से Q चार्ज के लिए Q सिंबल यह उज़ किया दाता है तो यह line मनाई मैंने T time में यहाँ से Q charge cross होके दूसरे साइड आ गया है तो हम यहाँ पे बोलेंगे कि electric current जो है that is Q divided by T Q divided by T वैसा यहाँ पर भी negative charge ही flow कर रहा है तो concept भी लगईगा कि यहाँ पे एक line ऐसे draw कर दी मैंने और यहाँ पर आप देख सकते हो charge जो है फिर से इधर आ रहा है एक second में कुछ charge इधर आ जाएगा 2 second में कुछ charge इधर आ जाएगा तो हम T second तक wait करेंगे T second में जितना charge आ गया इधर उसको हम बोलेंगे Q और फिर Q और T को हम डिवाइड कर देंगे तो जो quantity आएगी उसको हम बोलेंगे electric current है current की जो unit होती है वो होती है ampere ampere जिसको symbol A से denote करते हैं जिससे एक question करते हैं तो आपको समाझ में आ जाएगा suppose करो यह एक copper का wire है यह orange वाला जो है copper wire है जिसमें negative electrons आगे की तरफ flow कर रहे है copper conductor है उसमें negative charge flow कर सकता है ठीक है उसमें negative charge हुए इधर की तरफ flow कर रहे है ठीक है तो अगर आपसे direction पुछी जाए current की तो आप किदर बताएंगे बोलें किदर बताएंगे direction current की negative charge इधर flow कर रहा है तो direction करेंट की हम इधर बताएंगे opposite direction ठीक है okay now the main question is like this कि हमने यहाप एक line draw किया और हम 10 seconds तक wait कि हमने 10 seconds यहाप खरे रहे हैं तो हमने देखा कि charge जो है वो इधर की तरफ जा रहा है तो हमने देखा कि 40 column charge जो है वो इधर चला गया तो हमें बताना है current की value कितनी है current की value कितनी है बताएं आप कैसे करेंगे इसको तो हम यह formula यूज करेंगे हम लिखेंगे current is equals to q by p ठीक है q की value कितनी है 40 column और time की value कितनी है 10 seconds इसको divide करने पर आ जाएगा हमारे पास 4 और current की unit होती है amp तो हम बोलेंगे current कितना है 4 amp और किस direction में है पीछे की तरह let's do one more similar question NCRT book का question है यह देखें क्या है a current of 0.5 amp यह 4 amp is drawn by a filament of electric bulb for 10 minutes find the amount of electric charge that flows through the circuit देखें इसमें अभी थोड़े से complicated terms है उस पर आप ध्यान न दें मैं आपको question का मतलब समझाता हूँ basically क्या है कि एक wire है कोई कोई एक wire है इस टाइप से ठीक है और इसमें current flow कर रहा है कितना current flow कर रहा है देखें आप 0.5 amp ठीक है तो मैं बताना है कि इस wire से कितना charge flow कर रहा है कितने time में 10 minute में 10 minute में इस wire से कितना charge flow कर रहा है क्या करेंगे बहुत simple है आप वह formula यूज करेंगे i equals to q by t ठीक है तो हम देखें यहां से कि i तो हमें पता है i कितना दियावा है 0.5 amp यहां 0.5 लिखेंगे q में पता करना है ठीक है और t कितना लिखेंगे 10 minute दियावा है 10 minutes तो इसको second में convert करेंगे तो हो जाएगा 10 into 60 seconds तो that will be 600 seconds तो मैं आप लिखेंगे 600 अब इसको हम solve करेंगे तो we will get q is equals to 0.5 into 600 that is 300 और charge की नूट क्या होती है अब देखते हैं यही formula हमने use किया बड़ थोड़े दूसरे तरीके से तो हमने देखा है कि current की unit जो है वो क्या होती है ampere उसकी थोड़ी से और बात करेंगे हम यहां पे तो suppose करो यह copper का wire है ठीक है और इसमें जो negative charge electrons है वो इधर की तरफ flow कर रहे है वो इधर की तरफ flow कर रहे है यानि की current जो हमारा वो इधर की तरफ flow कर रहा है ठीक बात है तो हम क्या बोलेंगे कितना current flow कर रहा है तो हम बोलेंगे current is equals to q by t q is one column and time is one second one by one यह आ जाएगा one ampere ठीक है इस situation को देखके हम ampere को define कर सकते है ampere को क्या define कर सकते हम कि one ampere is the amount of one ampere is the amount of current when one column charge flows in one second ठीक है पॉस्पल है एक second में जब एक कुलम का charge flow करता है तो हम बोलते है one ampere का current है one ampere is the amount of current when one column charge flows in one second current एक चीज़ और में आपको बताना चाहूंगा कई बार आपको ऐसा दियावा होगा कि current is equals to 2m into a ऐसे लिखा होगा इसका क्या मतलब है इसका मतलब होता है current is 2 into 10 to the power minus 3 ampere तो आप milli ampere में current दिया है तो आप उसको ampere में convert कर सकते हो कैसे 10 to the power minus 3 से multiply करके उसी तरीके से अगर आई दिया हुआ है 2 micro ampere ऐसा symbol बनावा है इसको बोलते है micro ampere micro ampere ठीक है 2 micro ampere for example दिया भाई तो हम इसको लिखेंगे 2 into 10 to power minus 6 ampere ठीक है तो कई पार questions में इस तरह से milli ampere या micro ampere लिखा भा हो सकता है तो आपको उसका मतलब समझना होता है करता है